Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. तो आज हम पढ़ने वाले हैं CLASS 6 CIVICS का second chapter diversity and discrimination. Welcome to the channel. अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो देखो इस चैनल पे एकदम बड़े भाई स्टाइल में आपको सारे चैप्टर ईजी से ईजी लैंग्वेज में समझा दिए जाते हैं। और तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट कर लो, ठीक है। तो आज का चैप्टर भी बिना किसी देरी के करते हैं शुरू, और तुम बैठो आराम से चिल मार के अपन समझते हैं। तो देखो प्रीवियस चैप्टर में हमने क्या समझा था भाई, DIVERSITY का मतलब क्या होता है। हम सब एक नहीं होते ना, हम सब की कुछ अलग-अलग फैक्टर्स होते हैं हम सब में जो अलग होते हैं, जो हमें अलग बनाते हैं, एंड येट हम सब साथ रहते हैं और खुश रहते हैं, ठीक है। यूनिटी इन DIVERSITY हमने पढ़ा था ना, राइट। अगर नहीं पढ़ा है, सोच रहे हो यार भैया क्या बोल रहे हो, कोई नहीं, थोड़ा टाइम निकाल के, अपने फ्री टाइम निकाल के पढ़ के देख लेना वो फर्स्ट यूनिट, ठीक है। वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं फटाफट। देखो हम कई बार हम ना अलग होते हैं, अलग होने की वजह से कई बार हमें लोग चिढ़ाते भी हैं, कोई काला है, कोई मोटा है, कोई गोरा है, कुछ भी आप रैंडमली कोई बात कर सकते हो, आप अलग-अलग चीज़ों पे चिढ़ाए जाते हो, राइट। क्यों होता है ऐसा, इस चैप्टर में हम समझेंगे। और सोशियो मतलब सोशली इस चीज़ को हम कैसे परसीव करते हैं। अब आप इतने बच्चे तो रहे नहीं हो, तो आपको पढ़ना है, आपको CIVCS पढ़नी है, आपको समझना है कि आखिर ये सब चीज़ें कहाँ से आई, कैसे आई, ठीक है। तो हमारा पहला टॉपिक आता है डिफरेंस एंड प्रेजुडाइस। एक नया वर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, प्रेजुडाइस। क्या होता है ये, बड़ा इंटरेस्टिंग वर्ड है, एक बार सीख गए ना तो अपनी वोकेबुलरी में चार चाँद लगा दोगे। सिंपल मतलब ये है कि किन्हीं भी चार लोगों के बीच में आप ऐसे वर्ड्स को यूज़ करोगे ना, एकदम आप ओहो भाई साहब अंग्रेज, ऐसे वाले वर्ड्स आएँगे, ठीक है। तो ऐसे वर्ड्स को समझो। प्रेजुडाइज बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। There are many things that make us what we are, how we live. देखो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें बनाती हैं कि हम क्या हैं, जैसे कि how we live, कि हम कैसे रहते हैं, हम क्या बोलते हैं, किस तरीके कौन सी भाषा बोलते हैं, क्या खाते हैं, क्या पहनते हैं, क्या खेलते हैं और क्या सेलिब्रेट करते हैं। ये सारी चीज़ें ही हमारी ज्योग्राफी से, हिस्ट्री से इन्फ्लुएंस होती हैं। यानी कि आप कहाँ रहते हो, आप नॉर्थ में रहते हो तो वहाँ कैसे फेस्टिवल्स हैं, कैसे पहनते हो, ये सब, ठीक है, etcetera etcetera. You will get an idea of how diverse India if is if you look even briefly at the following statement. अब आप ये स्टेटमेंट पढ़ो, आपको समझ में आएगा कि हमारा देश कितना ज़्यादा डाइवर्स है। There are 8 major religions in the world. इस पूरी दुनिया में 8 मेजर बड़े धर्म हैं और उनमें से एक एक धर्म हमारे देश में पाया जाता है। We have more than 1600 languages that are people's mother tongues. हमारे देश में 1600 से ज़्यादा भाषाएं लोगों की मातृभाषा है। आप सोच रहे हो कितनी बड़ी DIVERSITY है। And there are more than 100 dance form. हमारे देश में 100 से भी ज़्यादा लोगों के अपने डांस फॉर्म हैं। But yet this diversity is not always celebrated. But हमेशा इस DIVERSITY को सेलिब्रेट मतलब इसका हमेशा फ़ायदा नहीं मिलता। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम हमेशा सेफ कब फील करते हैं, जब हम अपने ही जैसे लोगों के बीच में होते हैं, राइट। आप एक बात बताओ, आप स्कूल जाते हो ना, वहाँ सारे बच्चे आपकी एज के होते हैं, आप इतना कितना घुल मिल जाते हो, फ्रेंडशिप हो जाती है, दोस्ती हो जाती है। अगर आपको एक ऐसी क्लास में बिठा दिया जाए जहाँ कोई 10 साल का है, कोई 25 साल का है, कोई कितना बड़ा, कोई कितना बड़ा, तो क्या आप ईजी फ्रेंडशिप कर पाओगे? नहीं ना, राइट। तो वही चीज़ है।
हम जहाँ रहते हैं, हम जिस तरीके के लोगों के बीच में, चाहे आप रिलीजियस टर्म्स में कह लो, जोग्राफिकल टर्म्स में कह लो, हम उनके बीच में फेमिलियर हो जाते हैं, हम ज़्यादा सेफ फील करते हैं। तो इसीलिए कई बार ये जो DIVERSITY है हमारे देश में कुछ प्रॉब्लम्स भी क्रिएट कर देती है। Sometimes when we meet people who are very different from us, we may find them strange and unfamiliar. कभी-कभी कोई हमें ऐसा मिलता है जो हमसे बहुत अलग होता है ना, तो हमें वो स्ट्रेंज लगता है और ना जाना पहना पहचाना लगता है ना। We may not understand और know the reasons why they are different from us. अभी तुम भाई बच्चे हो, अभी तुम्हें नहीं पता ऐसा क्यों हो रहा है कि भाई वो हमसे क्यों अलग है। कई बार कोई आपके जैसा सेम होगा दिखने में, स्टिल भाई उसकी लैंग्वेज अलग होगी, उसकी सोच विचार अलग होगी, ये सब क्यों अलग क्यों हो रहा है, यही DIVERSITY है, ठीक है। अब प्रेजुडाइज, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ये पूरा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये यहाँ आपको मैं समझाऊंगा प्रेजुडाइज क्या होता है, उसके बाद आप खुद से ये पूरा पार्ट पढ़ना, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Some of these statements see villagers as ignorant and see people in cities and money-minded and lazy. अब देखो, इससे आप कुछ-कुछ स्टेटमेंट ऐसे समझ सकते हो कि ऐसा कहते हैं ना कि जो गांव के लोग होते हैं बहुत इग्नोरेंट होते हैं, and see people and see people in cities as money minded, और वो लोग मानते हैं कि अरे शहर में रहने वाले लोग तो बहुत मनी माइंडेड, मतलब बस पैसे के पीछे भागते हैं, या फिर आलसी ज़्यादा होते हैं, वो लोग मेहनत नहीं करते। ऐसी ऐसी बातें सुनने को अक्सर मिलती रहती हैं, है ना। ये सब क्या लोगों की ओपिनियंस हैं। When our opinions about certain people are always negative, seeing them as lazy, stingy, as some of the statement, then these become prejudices. तो प्रेजुडाइसेस का सिंपल भाषा में अगर आपको मतलब समझाऊं तो उसका मतलब होता है भेदभाव। जब आप किसी और के, किन्हीं और लोगों के लिए आप क्या करते हो, मन में एक नेगेटिव फीलिंग ले आते हो ना, उसे कहते हैं prejudice. Very very important words, इसको याद रखना। Means to जज other people negatively और सी देम एज इंफीरियर, यानी उन्हें अपने से छोटा समझना। When we think that only one particular way is the best and right way to do things, we often end up not respecting others who may prefer to do things differently. Simple सी बात है, जब हम किसी भी चीज़ को करने का सोच लेते हैं कि यही सही तरीका है और यही एक तरीका है, तो हम क्या करते हैं, हम एंड में हमारे साथ यही होता है कि जब कोई और इंसान कुछ और तरीका अपनाता है ना, तो हम मानने लगते हैं कि भाई ये इंसान गलत है, चाहे वो सही भी हो या उसका तरीका हमसे अलग हो कुछ भी करने का, बट हमें लगने लगता है कि नहीं ये गलत है, क्योंकि जो तरीका हम कर रहे हैं या जो भी काम हम कर रहे हैं वो ही ठीक है। ठीक है, इसे ही हम क्या कह रहे हैं, इसी वजह से हम जज करने लगते हैं, हम उसको नेगेटिव समझने लगते हैं और इसी वजह से हम प्रेजुडाइज करते हैं। As a result, we might not respect people who speak languages other than English. इसका एक एग्जाम्पल आप समझ लो, हमारी सोसाइटी में क्या माना जाता है, भाई जो इंग्लिश अच्छी बोलता है वो बहुत रिस्पेक्टेड आदमी है, एकदम कल्चरल क्लासी आदमी है। जो इंग्लिश अच्छे से नहीं बोल पा रहा है, बेकार है ये तो यार, क्या कोई लैंग्वेज नहीं आती तुमको, ठीक है। तो we can be prejudiced about many things. और प्रेजुडाइज ना किसी भी चीज़ के लिए किया जा सकता है, रिलीजन के लिए किया जा सकता है, कोई हिंदू है मुस्लिम है आपस में दंगे हो गए, कलर के लिए तू गोरा है अरे तू काला है, तो कितना काला है, कुछ भी बेसिक चीज़ें हैं, तुम भाई सही से हिंदी नहीं बोल पा रहे, तुम थोड़े से मतलब अगर आप असम साइड के हो तो उन्हें ऐसे चीनी चीनी कह के चिढ़ाया जाता है। तो आप किसी भी चीज़ के ऊपर, आप अच्छे कपड़े नहीं पहन रहे, आ, क्या सड़े सड़े फटीचर लग रहा है, फटीचर, कुछ भी चीज़ पे आप प्रेजुडाइज कर सकते हो। करना नहीं चाहिए ऐसा नहीं समझा रहा हूँ, मैं समझा रहा हूँ कि हमारे यहाँ ऐसा होता है, ठीक है। आप प्रेजुडाइज का मतलब समझा रहा हूँ आपको, समझ रहे हो ना, ठीक है। At times we may even act in ways that hurt them. कई बार ऐसी ऐसी चीज़ें हम बोल देते हैं, कर देते हैं जो सामने वाले को बहुत ज़्यादा हर्ट कर दे। नाउ अगली चीज़ क्या आती है, स्टीरियोटाइप। स्टीरियोटाइप भी आपके लिए एक शायद नया वर्ड है और बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। All of us are familiar with gender differences. हम सब जानते हैं भैया जेंडर डिफरेंस क्या होता है कि जो लड़कियां और लड़कों के बीच में कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं, सिंपल सी बात है, डिफरेंसेस होते हैं, है ना। उन लड़कियों की अपने कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और लड़कियों लड़कों के अपने, लड़कियों के अपने। What does it mean to be a boy और गर्ल, क्या मतलब है इस बात का? अभी हमने खुद बोला कि भाई बॉय होना क्या होता है। Many of you would say we are born as boys and girls, it is like it is given, what is there to think about. भाई तुम में से कई बच्चे सोचोगे कि इसमें सोचना क्या, इसमें पढ़ना क्या, हम लड़के हैं तो लड़के हैं, वो लड़कियां हैं तो लड़कियां हैं, है कि नहीं, सिंपल है, ठीक है। बट ऐसा नहीं होता। देखो, if we take the statement that they don't cry, you will see that this is a quality that is generally associated with boys and man. एक मिनट जाओ, ये जो वो थी ना, ये आप एक बार फटाफट पढ़ लो। They are well behaved, they are soft spoken and gentle. अगर आपको ये ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दिए हैं और ये आपको गर्ल्स और बॉयज़ में डालने हैं, तो सिंपल सी बात है, नॉटी को आप किस में डालोगे, बॉयज़ में डालोगे। दे डोंट क्राई को बॉयज़ में, राउडी बॉयज़ में, good at sport boys, cooking में आप लड़कियों को। ये सब हम क्या कर रहे हैं, ये हमने कैसे सोच लिया कि लड़कियां कुकिंग में अच्छी होंगी, लड़कियां इमोशनल होंगी, लड़कियां वेल बिहेव्ड होंगी और लड़के रोते नहीं हैं। ये सब क्या है, ये सब है स्टीरियोटाइप। क्या स्टीरियोटाइप? अभी इसके बारे में थोड़ा सा और समझते हैं। As babies or children, when boys fall and hurt themselves, their parents and other family members often console them by saying, Don't cry. You are a boy. Boys are brave and they don't cry. बचपन में जब आप चोट लग जाती है, गिर जाते हैं, आपके पेरेंट्स आप क्या कहते हैं, लड़का, अगर आप लड़के हो तो रो मत, लड़के हो तुम, लड़के इतने बहादुर होते हैं, वो कभी नहीं रोते। As a children grow up, they start believing that boys do not cry, so that even if a boy feels like crying, he stops himself from doing so. और इससे सुनते सुनते हम एक टाइम पे यही चीज़ अपने मन में बिठा लेते हैं। बड़े होके जब हमें कभी-कभी ऐसा लगता भी है, एकदम रोना भी आता है, तो भी हम नहीं रोते, क्योंकि हमें बचपन से यही सिखाया गया है। तो ये जो बातें इस तरीके से कि, और हमें ये ऐसा बता दिया गया है कि रोना is a sign of weakness, ये क्या है, बिल्कुल गलत है ना, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। So even though both boys and girls sometimes want to cry, specially if they are angry और ओहो और in a pain, as they grow older boys learn और teach themselves not to cry. ऐसा होता है ना, राइट? क्योंकि जब एक ग्रोन बॉय रोएगा तो उसको ऐसा लोग उसको चिढ़ाएंगे ये बोल बोल के, हाँ क्या लड़कियों की तरह रो रहा है, लड़कियों की तरह रो रहा है, है ना। This is why, this is the way boys are and this is how girls are. ये कहना, ये जो सारे स्टेटमेंट होते हैं, यही स्टेटमेंट स्टीरियोटाइप कहलाते हैं। समझ रहे हो आप? ये देख रहे हो यहाँ पे क्या अलग अलग है। People say all sort of thing, अब कोई बेचारा नॉर्मल चल नहीं पाता तो उसका मजाक उड़ाते हैं लंगड़ा लंगड़ा कह के, ठीक है। You look so different, so different. I am a person, I feel shy from staring eyes, I want to hide. मतलब लोग अपनी जो डिसेबिलिटी है उसके लिए शर्माते हैं। Is her mind okay? कोई अगर इंसान ऐसा है तो लोग उसके बारे में अलग-अलग बातें करते हैं कि बच्चों के लिए आया इसका दिमाग भी ठीक है, ये तो दिमाग से भी ऐसा ही होगा, है ना। ऐसी बातें होती रहती हैं। ये सब हम क्या कर रहे हैं, हम प्रेजुडाइज कर रहे हैं, हम उनको नीचा दिखा रहे हैं। We start believing that each one of us must behave accordingly. We fit all boys and all girls into an image that society creates around us. ऐसा होता है ना? When we fix people into one image, we create a stereotype. बस ये लाइन आपको अच्छे से समझनी है। जब हम किसी भी इंसान को या किसी को भी एक क्या करते थे, एक फिक्स इमेज दे देते हैं कि भाई ये चीज़ ऐसे ही होती है या ये हमेशा ऐसा ही होता है, इसे क्या कहते हैं, हम एक स्टीरियोटाइप क्रिएट कर देते हैं। When people say that those who belong to a particular country, religion, sex, race or economic background are stingy, lazy, criminal, dumb, they are using stereotypes. ऐसा कहते हैं ना कि यार उस देश में तो मतलब सारे ऐसे चोर उचक्के रहते हैं या उस पूरे एरिया में बड़े गंदे लोग रहते हैं, ऐसा कुछ भी एग्जाम्पल आप मान लो, है ना। तो ये आप क्या कहते हो, इस तरीके से आप स्टीरियोटाइप क्रिएट कर देते हो, है ना, जनरल ले लेते हो आप लोगों के बारे में। There are stingy and generous people everywhere. हर तरीके से ऐसे बुरे चंट लोग हैं जो उल्टी सीधी बातें फैलाते हैं, हर देश में, हर रिलीजन में, हर ग्रुप में, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो। And just because some people are like that, it is not fair to think that everyone will be same. अब देखो स्टीरियोटाइप करना क्यों गलत है। देखो भाई, बुरे लोग हर सोसाइटी में मिलेंगे, हर आपको जेंडर हो गया या फिर आप कुछ भी ले लो, अमीर हो, गरीब हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, पंजाबी हो, कोई भी हो, आपको अच्छे और बुरे दोनों तरीके के लोग मिलेंगे। तो इसका मतलब ये नहीं होता आप किसी एक टाइप के लोगों को आप एक स्टीरियोटाइप कर दो कि नहीं नहीं ये तो ऐसे ही होते हैं, ये लोग तो ऐसे ही होते हैं सारे, ऐसा नहीं होता। Stereotype stops us from looking at each person as a unique individual. Stereotype से क्या होता है, हम लोगों के बारे में इंडिविजुअली सोचना बंद कर देते हैं। हम ये नहीं देखते कि वो इंसान कैसा है, हम ये देखते हैं अरे यार ये तो, अरे यार ये तो इसका तो सरनेम ये है, ये लोग तो ऐसे होते हैं। एग्जाम्पल जैसे बोलते हैं ना कि ये तो बनिया है, ये तो कंजूस होगा, क्या है ये स्टीरियोटाइप है, समझ रहे हो। तो ऐसा हम मान लेते हैं जो कि बहुत गलत है। They fit large number of people into one only pattern और टाइप। हम क्या करते हैं, बहुत सारे लार्ज नंबर लोगों को एक ही पैटर्न में फिट करने की कोशिश करते हैं, यही स्टीरियोटाइप करता है। Stereotype affect all of us as they prevent us from doing certain things. हमें क्या करता है, ये बहुत सारी चीज़ें करने से रोक देता है। नेक्स्ट हमारी बात आती है इनइक्वालिटी एंड discrimination. अब discrimination कब होता है और discrimination होता क्या है? Discrimination मैंने आपको पहले बताया था भेदभाव करना। भेदभाव इज एक्चुअली में discrimination. पहले हमने पढ़ा था प्रेजुडाइज, प्रेजुडाइज यानी कि किसी को नीचा दिखाना, और discrimination यानी कि प्रॉपर भेदभाव करना। अभी समझाता हूँ कैसे।
ये कब होता है? जब people act on their prejudices और स्टीरियोटाइप्स, यानी कि जब लोग अपने मन में प्रेजुडाइस और स्टीरियोटाइप जो अभी हमने पढ़े उनको बनाने के बाद उसके अकॉर्डिंगली एक्ट करने लगते हैं। क्या करने लगते हैं? एक्ट। कैसे समझोगे? ऐसे समझोगे तुम, सिंपल सी बात है, आपने अपने मन में एक आपका कोई फ्रेंड था, ठीक है, सिंपल सी बात है, मान लो कि वो बनिया था, एग्जाम्पल, ऐसा मैं बोल नहीं रहा हूँ, आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, कुछ भी एक्स वाई जेड मान लो उसका नाम था, ठीक है, अब वो सरनेम उसका कुछ भी हो सकता है। तो अब आप समझ लो इस तरीके से कि आपने उसके मन में आपने मिला लिया, यार ये तो बड़ा कंजूस है, और ये सारे ही कंजूस के कंजूस होते हैं, ठीक है। और ये क्या है, ये आपने स्टीरियोटाइप बना लिया और आप उसको प्रेजुडाइज क्या होता है, आप उससे हमेशा ये बोलते हो कि यार तू कभी पार्टी वार्टी नहीं देता, हमेशा कभी तो पार्टी दे दिया कर कंजूस, अबे कंजूस, उससे बार बार ऐसे बोलने लग जाओ, है ना। और इसके अकॉर्डिंगली आप कभी एक्ट भी कर रहे हो कि भाई वो कभी भी जा रहा है दुकान पे, अरे अरे भाई कभी पार्टी वार्टी भी दे दे, अरे आज तो खिला दे, मतलब आप उसको परेशान कर रहे हो उसी चीज़ के लिए। तो ये आप क्या कर रहे हो, आप डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो, समझ रहे हो। या फिर आप सिंपल सी बात है, अगर आपके कोई आपके जैसा नहीं है, आप बोल रहे हो कि नहीं नहीं ये तो हमारे एरिया में नहीं आ सकता, ये तो हमारे घर में नहीं घुस सकता, हमारे साथ खाना नहीं खा सकता, ये आप क्या कर रहे हो, आप डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो। I know ये चीज़ें अब थोड़ी कम हो गई हैं आपके टाइम पे, बट ये टाइम के साथ हुआ है, अभी भी बहुत सारा है, आप जानते हो, रिजर्वेशन से लेके ये सारी चीज़ें क्यों आई, इसीलिए तो आई क्योंकि पहले हालत बहुत ख़राब थी, डिस्क्रिमिनेशन का लेवल बहुत ही ज़्यादा था, ठीक है। जॉब्स लेने में, काम करने में, खाना खाने में, इधर उधर जाने में, हर चीज़ में, इवन हैंड पंप, भाई जो, अ, हाथ वाला नल होता है ना, वो भी पहले सर्टेन कास्ट को मना कर देते थे कि भाई ये नहीं यूज़ कर सकते हमारे, इनका पूरा एरिया अलग कर दो। इस तरीके से डिस्क्रिमिनेट किया जाता था पहले, अब काफ़ी कम हो गई ये चीज़ें, है ना। Discrimination can take place because of several reason, बहुत से रीजंस की वजह से ये किया जा सकता है। You probably recall all the previous chapter, Sameer एक समीर दो वाला, जिसमें समीर एक क्या था, एक बड़ा गरीब सा छोटा सा आदमी था और वो मोमडन था, और समीर जो दूसरा था, मतलब वो क्या था, एक हिंदू था एक मुसलमान था, एक उसके साथ एक गरीब था एक अमीर था, इस तरीके से दिखाया था ना, एक साइकिल पे घूमता था और वो बेचारा उसको देखता था हमेशा। तो अगर ये स्टोरी नहीं याद है तो कोई दिक्कत नहीं, बस यही बताया जा रहा है कि कैसे भाई एक बहुत गरीब है मुसलमान था, उसकी वजह से उसकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई। ये क्या था, डिस्क्रिमिनेशन का ही तो इफेक्ट था। However, this diversity can also be a source of discrimination. हमारे देश में बहुत बड़ी डाइवर्सिटी है और वही डाइवर्सिटी डिस्क्रिमिनेशन का रीज़न बन जाती है। Groups of people who may speak a certain language, follow a particular religion, live in a specific region, etc. भाई जो सारे लोग एक धर्म को मानते हैं वो लगभग एक जैसी जगह पे रहते हैं, एक जैसी भाषा बोलते हैं, एक जैसे कपड़े पहनते हैं ना, और इसी की वजह से कई बार वो डिस्क्रिमिनेट भी कर दिए जाते हैं उनके कस्टम्स और उनकी प्रैक्टिस की वजह से कि भाई एक धर्म है वो दूसरे धर्म वालों को नीचा दिखा रहे हैं, दंगे हो रहे हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं, ये सारी चीज़ें फिर दिक्कतें आने लग जाती हैं।
Another differences between the two Sameer was in their economic background. एक तो धर्म का था, एक दूसरा डिफरेंस उन दोनों बच्चों के बीच में था अमीर और गरीब का। भाई सारे अमीर लोग हैं वो गरीबों को, मतलब सारे नहीं, अब हम फिर स्टीरियोटाइप करने चले गए थे, बट ऐसा होता है ना कि कई बार नीचे दिखाया जाता है, अरे तू गरीब है, ये बाहर रह, अंदर का गुस्सा चला रहा है हमारे घर में। इस तरीके की चीज़ें अक्सर देखने को मिलती हैं। ठीक है, ये जो डिफरेंस है आप पहले पढ़ चुके हैं, बट ये Diversity और इनइक्वालिटी का रीज़न बन जाता है। People who are poor do not have the resources और the money to meet their basic needs of food, ऐसा है। Clothing, shelter, experience discrimination, office में, हॉस्पिटल में, स्कूल में, हर जगह उनको Discrimination देखना पड़ता है। लोग उन्हें ठीक से ट्रीट नहीं करते, बदतमीजी से उनसे बात करेंगे, यार निकलो। और कोई इंसान पैसे वाला हो जाए तो उसको बहुत इज्जत देंगे। Some people may experience both kind of discrimination. They are poor and they belong to a group whose culture is not valued. Tribals, इसका बड़ा एग्जाम्पल है भाई। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास न पैसा है और न उनकी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा इज्जत है, ऐसे लोग भी बेचारे बहुत परेशान हैं, जैसे कि ट्राइबल्स हो गया या माइनॉरिटी कास्ट, छोटी कास्ट वाले जो लोग होते हैं ना, छोटी कास्ट नहीं बोलेंगे उसको, छोटी कास्ट मतलब जो कम है हमारे देश में, इसीलिए उनको छोटा बोला जाता है। इसलिए छोटा नहीं बोल रहा हूँ मैं कि भाई वो हमसे नीचे हैं, सब बराबर है, छोटा इन द सेंस कि वो भाई नंबर में हमसे कम है, इसलिए उनको माइनॉरिटी कास्ट कहा जाता है। जैसे एस सी एस टीज़, ये जो है ये काफ़ी बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेट किए जाते हैं। अब बहुत कम हो गई हैं ये चीज़ें, मैं आपको अब प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, ये चीज़ें अब काफ़ी कम हो गई हैं, ठीक है। बट एक टाइम पे ये चीज़ें बहुत ज़्यादा थी, बहुत सारे फेमस बड़े-बड़े इंडियंस ने इसके ऊपर लिखा, इसके ऊपर काम किया। बी आर अंबेडकर ने, जो इतने बड़े लीडर थे, उन्होंने बहुत काम किया Discrimination के अगेंस्ट, तब जाके ये बहुत कुछ कम हो पाया है, क्योंकि इसके अगेंस्ट में रूल्स बने हैं। People are engaged in different kinds of work like teaching, carpentry, pottery, weaving, fishing, farming to live a, earn a livelihood. However, certain kind of work are valued more than others. Activity like cleaning, washing, cutting hair. देखो भाई, सारे काम है, आप पैसे कमाने के लिए हर इंसान काम करता है, बट हमारी सोसाइटी में क्या है, कुछ कामों को काम छोटा माना जाता है। जैसे कि ऐसा कहते हैं ना कि भाई कपड़े धोने वाली, बर्तन धोने वाली आंटी हो गई, या फिर बाल काटने वाला नाई हो गया, ये सब कूड़ा उठाने वाले अंकल हो गए, ये सब क्या है, ये सब ऐसे बोला जाता है छोटे काम है यार, ये तो ये सब थोड़ी करना है। हमारे यहाँ जो ऑफिस में काम करते हैं उनको माना जाता है कि हाँ ये बड़े लोग हैं, ये ही देश चला रहे हैं, है ना, ऐसे माना जाता है। ये कास्ट के अकॉर्डिंग ये क्या है, ये Discrimination है। ये जो हम करते हैं अपने हर दूसरे दिन अपनी नॉर्मल बातों में ना, बिना अनजाने में जो हम करते हैं, ये भी एक तरीके का Discrimination है। Dalit is a term that people belonging to so lower caste use to address themselves. Dalit क्या है, एक वर्ड पहले अब बहुत कम हो गया, कोई यूज़ नहीं करता इसको, बट दलित वर्ड का मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा छोटी कास्ट वाले लोग, शेड्यूल कास्ट जिन्हें कहते हैं ना, वो दलित होते हैं। Caste and saw themselves as superior. The group who were placed at the bottom of the ladder were seen as unworthy and called untouchables. हमारे देश में जो भाई एक क्या करा गया, पहले करा नहीं गया, इन द सेंस अपने आप हो गया ये चीज़ कि जो भाई, आ, कास्ट के अकॉर्डिंग बांट दिया है भाई, को ब्राह्मण है कि वो भाई सबसे उच्च कास्ट है, वो सबसे अच्छे काम करते हैं, फिर क्षत्रिय आ गए, उसके बाद सॉरी शूद्र हो गए, और फिर ये, ये दलित हो गए कि भाई सबसे छोटी जो कास्ट होती है ना, एकदम अनटचेबल, इनको छू नहीं सकते, इनका छुआ हुआ हम कुछ यूज़ नहीं कर सकते, इस तरीके का मान लिया गया।
Caste rules were set which did not allow the so called touchables to take on work. भाई ये सब अब नहीं है ये सब, बट मैं आपको बता रहा हूँ हमारी एक तरह से अब आप ये क्या हिस्ट्री के फॉर्म में पढ़ रहे हो आप इन चीज़ों को। अनटचेबल मतलब उन्हें अछूत कहा जाता था, उन्हें पढ़ने नहीं देते थे, काम नहीं करने देते थे, अपने आसपास नहीं भटकने देते थे, बैठने नहीं देते थे। उनसे काम क्या कराते थे, मरे कुरे जानवरों को हटवाना, अपने घर के बाथरूम साफ करवाना, इस तरीके के काम उनसे करवाए जाते थे। ठीक है, उन्हें बच्चों के साथ अलग, अगर उन्हें पढ़ना है तो उन्हें अलग से बिठाया जाएगा, बड़ी कास्ट वाले बच्चों के साथ नहीं बैठने दिया जाएगा। सेम राइट्स, बिल्कुल ऐसा था कि भाई पहले उनके पास कोई राइट्स नहीं थे, कोई उनके पास अपनी वैल्यू नहीं थी। फिर डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ये सब मैंने आपको बताया ना, ग्रेटेस्ट लीडर्स इंडिया के उन्होंने थे, उन्होंने अपना बहुत कास्ट बेस्ड उनके साथ जो हुआ उसकी वजह से उन्होंने फिर बहुत पढ़ाई करी, उन्होंने बहुत काम किया। नाइन ईयर्स ओल्ड थे जब उन्होंने ये सब झेला। He had gone with his brother and cousins to meet his father in Koregaon which is now in Maharashtra. ठीक है, ये एक स्टोरी है जो हमें पढ़नी है। तो ये कहानी है डॉक्टर बी आर अंबेडकर की। बहुत टाइम पहले एक बार क्या हुआ, but no one turned up. हुआ क्या, उनको ना कोरेगांव, कोरेगांव एक जगह थी, उनको वहाँ जाना था, ठीक है, महाराष्ट्र में जो अब पड़ती है। अपने वो भाई और कज़न से मिलने गए थे और वहाँ से वापस आ रहे थे। अब उनके फादर ने उनको बोला था कि तुम यहाँ इंतजार करना, मैं आता हूँ। अब मैं तुम्हें ऐसी सुना देता हूँ ये कहानी, ठीक है, रीड करने की जरूरत क्या है, ये देख लो, ठीक है। स्टेशन पे खड़े थे, बहुत टाइम हो गया, कोई आया नहीं, आया नहीं। अब वो बड़े परेशान, बड़े अच्छी फैमिली से थे doctor B R Ambedkar, rich family से थे। तो वो देख के एकदम मतलब टिंच खड़े थे, अच्छे पैसे वाले थे। तो एक आदमी आया और स्टेशन मास्टर, वो उन्हें देख के आया, पूछा अरे बेटा, बड़े बड़े प्यार से बात कर रहा था उनसे, अरे बेटा क्या हो गया, उन्होंने बताया ऐसे ऐसे दिक्कत हो गई ये वो। उसके बाद स्टेशन मास्टर ने जनरली उसने ऐसी पूछा कि अरे बेटा बताओ पूरा नाम क्या तुम्हारा, तो उसने बताया भाई मैं तो मेहर हूँ। मेहर क्या एक ऐसी कास्ट होती है बहुत छोटी, अनटचेबल माना जाता है जिसको। एकदम से उसके फेस पे एक बड़ा चेंज आ गया। किसके? स्टेशन मास्टर। वो एकदम पलट गया और कुछ बोला नहीं, और फिर वो कुछ बोला ही नहीं और वापस जाके बैठ गया। वो देख के जो बी आर अंबेडकर बेचारे बड़े वो परेशान हुए, वो देख रहे यार ये कैसा हमारे साथ ऐसा क्यों ट्रीट किया जा रहा है, मतलब वो चीज़ फील कर रहे थे बहुत ज़्यादा उस समय पे। उन्होंने बहुत देर तक, शाम हो गई, सन ढल गया, वो खड़े रहे। उसके बाद वापस स्टेशन, मतलब उनके पापा तो आए नहीं, वो मे बी कुछ बिजी हो गए, वो दोनों बच्चे बेचारे वहाँ खड़े थे। उसके बाद वो दोनों बेचारे क्या हुआ, उनके पास स्टेशन मास्टर वापस आता है, वो, वो उन, उनसे बोलता है कि भाई कब तक यहाँ खड़े रहोगे तुम लोग, यहाँ से चले जाओ। तो वो बोलते हैं कि सर हम क्या करें, हम तो बहुत देर से ट्राई कर रहे हैं। तो वो बोलता है अरे इतने सारे तांगे चल रहे हैं, तांगे बैठ के चले जाओ। तो तब बेचारे बी आर अंबेडकर उसको बताते हैं कि ऐसा नहीं है सर, हमने कोशिश नहीं करी, हम उनके पास गए, हमने बोला हमें कोरेगांव छोड़ दो, बट जब उन्हें पता चला कि हम ऐसे से मतलब हम ऐसे अनटचेबल हैं, तो भले ही हम लग नहीं रहे, बट जब उनको बताते हैं तब वो नहीं मानते हैं कि भाई हम अपना जो वो है ना बुलक कार्ट वो गंदा नहीं करेंगे, वो अशुद्ध हो जाएगा, तुम्हें बिठा लेंगे तो हम तुम्हें नहीं लेके जाएंगे, चाहे तुम डबल पैसे हो तो तब भी नहीं लेके जाएंगे। तो वो उनका ये एक्सपीरियंस था जिसकी वजह से उन्होंने फिर इतना काम किया। Imagine how difficult it would be if people could not move easily from one place to the other.
कितना बुरा लगा होगा ना उन्होंने उस दिन। How insulting and hurtful it is to have people move away, refuse to touch you और allow you to drink water from the same source as they do. कितना बुरा लगेगा, सोचो कोई आपको बोल दे कि नहीं तुम यहाँ से पानी नहीं पी सकते, चलो अलग निकलो यहाँ से। कितना गंदा फील होगा ना। एक स्मॉल इंसिडेंट शो कि भाई एक छोटी सी चीज़ की वजह से तो उस समय के लोग भाई बेचारे दो बच्चे कितना ज़्यादा परेशान हुए। भाई सारे कार्ट जितने भी वहाँ पे सबने तांगे वाले थे सबने उन्हें मना कर दिया। तो ये सब क्या था, ये डिस्क्रिमिनेशन ही तो था। So clearly, this story shows us caste-based discrimination is not only limited to preventing Dalit from understanding, undertaking certain economic activities, but it also denies them to respect and dignity even to others. कहने का मतलब सिंपल ये है कि स्टोरी से हमने ये देखा कि डिस्क्रिमिनेशन से ना केवल हम दलित्स को रोकते हैं काम करने से अलग-अलग तरीके के, उसके साथ-साथ उन्हें सोशल इज्जत और ये सब चीज़ें भी पहले नहीं दी जाती थी, बहुत उनके साथ ख़राब बिहेव किया जाता था। स्ट्राइविंग फॉर इक्वालिटी, उसके बाद शुरू हुआ इक्वालिटी के लिए एक चैलेंज, मतलब कि भाई उन लोगों में लड़ा, उनका भी स्ट्रगल था। The struggle for freedom for British rule also included within it the struggle for of large group of people who not only fought against the British but also fought to be treated more equally. अब हमारे देश में ये भी एक बड़ी दिक्कत थी, जिस समय हम सब लड़ रहे थे आज़ादी के लिए अंग्रेज़ों से, उसी समय एक जंग हमारे देश में आपस में भी चल रही थी जो बहुत गलत था। मतलब मैं मानता हूँ कि बहुत गलत था, जो बेचारे ऐसे दलित लोग लड़ रहे थे अपने राइट्स के लिए, किन से, ब्राह्मणों से, अमीर लोगों से, कि भाई हमको भी हमारे प्रॉपर राइट्स चाहिए, जिसमें बहुत बड़ा हाथ डॉक्टर बी आर अंबेडकर का भी था। तो जैसे कि हमने पहले पढ़ा ही था दलित के बारे में, भाई दलित ने बहुत सारे अपने राइट्स के लिए मांग करी कि हमें मंदिर में जाने की परमिशन चाहिए, वुमेंस ने मांग करी कि हमको राइट टू एजुकेशन चाहिए, पीजेंट्स जो बेचारे काम करते थे उनके ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्स लगता था, उन्हें ज़िंदगी भर के लिए नौकर रख लिया जाता था, उन्होंने अपना आज़ादी के लिए लड़े, ये सारे लोग लड़े। तो जब हमारा देश फाइनली आज़ाद हुआ और एक नेशन बना 1947 में, तो क्या हुआ, तब हमारे जो बड़े-बड़े लीडर थे उनको भी इस बात की बहुत चिंता थी कि भाई सब कुछ किस तरीके से होगा। तो इसीलिए उन्होंने जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाया तो कॉन्स्टिट्यूशन में इन इनइक्वालिटीज़ को दूर करने के लिए एक काफ़ी सारे सही से प्रॉपर पॉइंट्स लिखे गए जिस-, जिससे डिस्क्रिमिनेशन की प्रैक्टिस को कम किया जा सके। उन्हीं में से एक रूल है रिजर्वेशन, जो आज आपने कई बार सुना होगा। रिजर्वेशन हमको मिलता है, जो कास्ट है उनको रिजर्वेशन मिलता है लोअर कास्ट वाले लोगों को, राइट। वो इसीलिए करा क्योंकि पहले उनको बिल्कुल भी नहीं कोई अलाउ करता था, ठीक है। So these leaders set out a vision and goals in the constitution to ensure that all people of India were considered equal. The equality, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन था इसने इंश्योर करा कि हमारे देश के हर इंसान को क्या इक्वली ट्रीट करा जाए, सबको इक्वल राइट्स दिए जाएं, हर इंसान की अपनी वैल्यू है और किसी भी तरीके से भेदभाव को ना किया जाए, और डिस्क्रिमिनेशन को एज अ क्राइम देखा जाए और लीगली उसको अबॉलिश किया जाए by law. People are free to choose the kind of work they do. People, लोग जो चाहें वो काम कर सकते हैं, उन्हें कोई रोक नहीं सकता कोई पर्टिकुलर काम करने से। गवर्नमेंट जॉब सबके लिए खुल गई, चाहे आप दलित हो अनटचेबल हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप एग्जाम दो, आप आ सकते हो।
In addition, the Constitution also placed responsibility on the government to take specific steps to realize their right to equality to for poor and other such marginal communities. इसके साथ साथ गवर्नमेंट ने एक्स्ट्रा एक्शंस भी लिए ताकि उनको इक्वालिटी तक पहुंचाया जा सके। कॉन्स्टिट्यूशन के राइटर ने डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करा, सिग्निफिकेंट एलिमेंट इंश्योर करे इक्वालिटी में। They felt that the people must have the freedom to follow their religion, speak their language, celebrate their festival, express themselves freely. They said no one language is और रिलीजन और festival should become compulsory for all to allow. मतलब आप किसी को भी फोर्स नहीं कर सकते कि एक पर्टिकुलर लैंग्वेज को, एक पर्टिकुलर रिलीजन को ही माना जाए। वो उनका जो धर्म चाहे वो माने, जो भाषा चाहे वो बोले। हमारे देश में हर इंसान आज़ाद है और इसी, इसी वजह से तो इंडिया को हम सेक्युलर कह पाते हैं और इंडिया इसी वजह से एक सेक्युलर कंट्री कहलाया, क्योंकि यहाँ पे हर इंसान के पास आज़ादी है अपने धर्म को चूज़ करने की। ये कॉन्स्टिट्यूशन का फोटो है जो आप देख सकते हो, उसका पहला पेज है। आप ध्यान से पढ़ोगे तो इसमें आपको सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी। The freedom to practice and follow the religion without any fear of discrimination, यही हमारे देश को सेक्युलर बनाता है। This is seen as an important element of our unity. इन्हीं चीज़ों की, इसी कॉन्स्टिट्यूशन के आने के बाद ही हमारे देश में एक यूनिटी बनी। Though these ideals are enshrined in our constitution, this chapter points out that inequalities exist even today. But उसके साथ साथ ये चैप्टर आज भी आपको याद दिलाता है कि ये जो इनइक्वालिटीज़ जिनके बारे में आज हमने समझा, पढ़ा, ये आज भी पूरी तरह ख़त्म नहीं हुई हैं। हमारी जिम्मेदारी है मिलके, हम क्यों जान रहे हैं ताकि जो चीज़ें हम गलतियां कर चुके हैं वो आगे ना करें। तो अगर इस तरीके की डिस्क्रिमिनेशन प्रैक्टिसेस आज भी हो रही हैं तो उनको धीरे-धीरे बिल्कुल ख़त्म करना है हमको, और ये हमारी जिम्मेदारी है। आई होप आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और जो भी कोई भी कैसे भी कंफ्यूजन, टेंशन, प्रॉब्लम कुछ भी हो कमेंट ज़रूर करके जाना, ठीक है जी। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and पढ़ते रहिए।